comic story adda में आपका स्वागत है। तो मैं आज लेकर आई हूँ diamond comics से, जिस comic का नाम है Pinki. Pinki के बारे में तो सबको पता है, ये एक नटखट सी बच्ची है। तो चलिए देखते हैं कहानी क्या है। तब तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सीधे बढ़ते हैं कहानी की तरफ। तो पहली कहानी है हमारी कुटकुट। ओहो, मेरा चश्मा नहीं मिल रहा, पता नहीं कहाँ गया है। Pinki मेरी चीज़ों को उठाती रहती है, जरूर वही कहीं ले गई होगी। Pinki अब तक कहाँ थी? पापा जी मैं बाहर पार्क में खेल रही थी। मेरा चश्मा कहाँ है? मुझे नहीं पता। तुम्हारे हाथ में क्या है, दिखाओ। हाथ खाली हैं, देख लीजिए। दूसरे हाथ में कुछ नहीं है, दूसरे हाथ में देखिए। और पीठ पीछे क्या थैला में छुपा रही हो, दिखाओ इधर। लीजिए आपकी कॉफ़ी तैयार है। मुझे देखने दो, इस थैले में क्या है। पापा इसे मत खोलो। ओह, वह क्या था? कुटकुट यानी मेरी गिलहरी, वह थैले में कैसे आई? उसे मैंने पाल लिया है। क्या? जब लोग कुत्ता, बिल्ली, तोता, मैना वगैरह पाल सकते हैं तो मैं गिलहरी क्यों नहीं पाल सकती? चश्मा नहीं मिला आज, ऐसे ही दफ्तर जाना पड़ेगा। दोस्त कश्यप, अच्छा हुआ तुम रास्ते में मिल गए। तुम्हारा चश्मा मैं तुम्हें घर देने जा रहा था। कल रात तुम इसे मेरे घर में भूल गए थे। कुटकुट पता नहीं कहाँ चली गई है। कुटकुट यहाँ दादाजी। उस सदियों पुराने वीरान महल में भूत रहते थे, जो हर रात को इकट्ठा होकर नाचते थे। भूतों का गाना बजाना तब तक चलता रहता था जब तक कि सुबह ना हो जाए। और तभी, अरे ये मोजे में क्या है? भूत भूत! दादाजी कहाँ है वह? इधर। लगता है मेरी कुटकुट आपके जुराब में घुसकर फुदक रही है। वह बाहर निकल गई। कुटकुट नीचे आओ, दादाजी को परेशान मत करो। और कुटकुट ने छलांग लगा दी। मुसीबत टली। कुटकुट ठहरो। न जाने फिर कहाँ चली गई। मिसेस मधु, मैंने एक पार्टी में जाना है, अपना विग मुझे आज के लिए दे दो। बैठो मिसेस मीना, मैं अंदर से ला कर देती हूँ। मिसेस मधु, अभी और देर इंतजार करना पड़ेगा। क्या करूं, विग पकड़ में नहीं आ रहा है। हैं? झटपट उसे पकड़ लूं तभी तो लाती हूँ। Pinki ने एक गिलहरी पाली है और मुझे लगता है वह मेरे विग में घुस गई है। कुटकुट, तुमने मम्मी को परेशान किया, मैं तुम्हें अभी मजा चखाती हूँ। रुको, बाहर मत जाओ। और बाहर गर्र। हटो दुष्ट, उसका पीछा छोड़ो। क्या हुआ Pinki? एक खूंखार बिलौटा कुटकुट के पीछे लगा है, वह उसे मार कर खा जाएगा। हटो दुष्ट, गर्र।
कुटकुट घिर गई है, आगे जाने की जगह नहीं है, उसे बचाओ। और कुटकुट ने छलांग लगा दी। कुटकुट ने भट्टी की चिमनी में छलांग लगा दी, वह मर जाएगी। अगर कुटकुट को कुछ हो गया तो मैं खाना पीना छोड़ दूँगी। अरे गिलहरी भट्टी, अरे फैक्ट्री की भट्टी ठंडी है, इसीलिए गिलहरी को कुछ नहीं हुआ होगा। दरवान, मुझे फैक्ट्री के फायरमैन को भट्टी सुलगाने से रोकना होगा। साहब, आपने थोड़ी देर कर दी। फायरमैन ने भट्टी में आग लगा दी है, वह देखो धुआँ। ओह, मेरी कुटकुट। अरे लड़की, फैक्ट्री में क्यों घुस रही हो? मुझे भट्टी के फायरमैन से बदला लेना है, उसने मेरी कुटकुट को जलाकर मार डाला। तुमने मेरी गिलहरी को मार डाला। अरे कौन गिलहरी? कहीं तुम उस गिलहरी की बात तो नहीं कर रही? आग लगने से पहले वह भट्टी से दौड़कर बाहर निकली थी। हैं? आ मेरी प्यारी कुटकुट। दादाजी, क्यों ना हम हाथी भी पाल लें? <laughs> अगली कहानी है अंडा। चंपू, पेड़ पर क्या कर रहे हो? Pinki, मैं कौवे के अंडे देखने आया हूँ, यह मेरा शौक है। नीचे उतरो, मुझे कुछ पूछना है। चंपू, तुमने किसी किस किस के अंडे देखे हैं? चिड़िया के, बुलबुल के, मुर्गी के, बतख के वगैरह वगैरह। क्या तुमने हाथी का अंडा देखा है? हा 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 हा। बेवकूफ, हाथी अंडा नहीं बच्चा होता है। मगर मैंने हाथी का अंडा देखा है, आओ मैं तुम्हें दिखाऊं। देखो, हैं, मगर यह तो पत्थर का है। तो क्या हुआ, जब वह हाथी पत्थर का है तो उसका अंडा भी तो पत्थर का ही होगा। हा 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 हा। अगली कहानी है ढोलू से मुठभेड़। ढोलू, संभाल अपनी बॉल, अब मैं घर जाना चाहती हूँ। Pinki, तुम घर नहीं जा सकती, तुम्हें अपनी पारी देनी होगी। उठाओ गेंद और करो बॉलिंग। हे ईश्वर, कोई चमत्कार दिखा, मुझे ढोलू को पारी ना देनी पड़े। तभी बारिश, भागो। शुक्र है मैं घर पहुंच गई, वरना भीग गई होती। लगता है अब वर्षा थम गई है। Pinki, देखो मैं नाव बनाकर लाया हूँ। भीकू, सड़कें पानी से भर गई हैं, इसे पानी में छोड़ दो। पानी का बहाव तेज है, नाव के लिए उपयुक्त है। वह जा रही है नाव, उसके पीछे चलें, देखें वह कितनी दूर जाती है। Pinki ने क्रिकेट में मेरी पारी नहीं दी, मैं उसकी नाव डुबो दूंगा। थपाक! वाह, मजा आ गया, ढोलू ने हमारी नाव डुबो दी। कोई बात नहीं Pinki, हम दूसरी नाव बना लेंगे। यह नाव पहले से ज्यादा अच्छी बनेगी। यह कागज चिकना है, पानी में ज्यादा बेहतर तरीके से तैरेगा।
वह गई हमारी दूसरी नाव। इस पत, इस बार मैं उसे पत्थर मारकर डुबाऊँगा। और थपाक। छोकरे, तुमने मेरे कपड़े खराब कर दिए। बाप रे, जब जबरजंग पहलवान, मुझे बख्श दो, दोबारा ऐसी हरकत नहीं करूँगा। ओ ढोलू, रो क्यों रहे हो? बिरजू, Pinki की वजह से मेरी पिटाई हो गई। यह लो सुलेमानी गुलेल, दुश्मन के सिर को निशाना बनाने में इससे बेहतर और हथियार नहीं, लेकिन यह मुझे चलानी नहीं आती है। देखो, इसमें पत्थर डालकर इसे खींचो, जितना ज़्यादा खींचोगे चोट उतनी ज़्यादा लगेगी। फिर पत्थर को छोड़ दो ऐसे और कड़ाक। लो, जब काम हो जाए गुलेल मेरे घर दे जाना। शैतान छोकरे, खिड़की का नया शीशा लगाने के बीस रुपए लगेंगे, मगर ये मैंने नहीं तोड़ा। गुलेल अपने हाथ से चल गई क्या? क्यों, मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूँगा। ऐसा ना करना, मैं पैसे दे देता हूँ। अब तुम किसी की खिड़की नहीं तोड़ोगे, मगर मुझे किसी का सर तोड़ना है। पीकू, अगर हम नाव से नहीं खेल सके तो क्या हुआ, हम घरौंदे से खेलेंगे। Pinki सचमुच यह लाजवाब बना है। बिरजू ने कहा था जितना ज़्यादा गुलेल को खींचोगे वार उतना अधिक होगा। और तभी फटाक, ओह गुलेल तो टूट गई। आई हैं, मेरा दुश्मन मेरे सामने है, क्यों ना उसे छड़ी से धुंधूं। ढोलू पीछे देखो। नहीं, तुम चाहती हो कि पीछे देखूँ और तुम मौका पाकर रफू चक्कर हो जाओ। Pinki, अब तुम्हें मेरे हाथ से कोई नहीं। आ आओ धड़ाक। बाप रे, भौखलाया हुआ सांड। ओहो ढोलू कहाँ हो, मुझे उतारो। ओ, ढोलू तो पेड़ पर लटक गया जाकर। हा हा हा।